अच्छा, तिहाड़ की यात्रा भी आपको करनी पड़ी, क्या वजह थी?
हाँ। <laughs> उसमें भी आनंद सिंह जी थे। हुआ ऐसा था कि दिल्ली में कुछ लोग पकड़े गए जिनका संबंध बताया गया कि इनका दाउद इब्राहिम से है,
जी।
जिसमें सुभाष ठाकुर, भाई ठाकुर, कुल मिलाकर के एक गिरफ्तारी हुई जिसमें बताया गया इनका कि भाई ये लोग दाउद इब्राहिम से जुड़े हुए लोग हैं।
और आरोप आप पे ये था कि आप पाकिस्तान से बात करते हैं, दाऊद से।
नहीं, अब बताते हैं। तो जब वो लोग पकड़े गए तो उनसे पूछताछ में ये बात निकल करके आई कि आप लोग दिल्ली क्यों आए थे? तो उन्होंने कहा कि हम दाऊद के साथ नहीं हैं, दाऊद से अलग हैं और हम आए थे संरक्षण तलाशने के लिए जिससे हम सरेंडर कर सकें।
जी।
तो उसमें आया कि आप लोग किससे किससे मिले? तो उसमें पहला नाम आया चंद्रशेखर जी का कि हम लोग चंद्रशेखर जी से मिले। फिर और किससे मिले? बृजभूषण सिंह से मिले। फिर और किससे मिले? ललित सूरी से मिले। और किससे मिले? नरेंद्र बत्रा से मिले। तो 10-15 नाम निकल करके आए। वो जांच हुई, जांच समाप्त हो गई। वो जांच हुई और जांच समाप्त हो गई और उसमें किसी का नाम नहीं आया।
जी।
एक चीनी घोटाला होता है आगे चल करके,
जी।
जो चीनी बाहर से मंगाई गई थी उसका नोट जो है पीएमओ से निकला था,
जी।
लेकिन विभाग कल्पनाथ राय का था।
और वो आ,
कल्पनाथ राय लड़ गए।
शुगर लॉबी के,
हाँ, नहीं, कल, कल, नहीं, सुगर लगी नहीं, कल्पनाथ राय की गलती नहीं थी।
जी।
तो जब देश में हंगामा उठा, अपोजिशन ने सवाल खड़ा किया कि चीनी घोटाला हो गया, तो विभाग था कल्पनाथ राय का। तो कल्पनाथ राय के ऊपर जब आंच आई तो कल्पनाथ राय ने कहा कि मेरा इससे कोई लेना देना नहीं है, इसका सारा आदेश पीएमओ से हुआ है।
जी।
और कल्पनाथ राय ने कहा कि हम बयान देंगे
जी।
पार्लियामेंट में। तो कल्पनाथ राय को धवन ववन साहब थे, समझा करके किसी तरीके से रोक लिए और कहे कि आप इस्तीफा दे दो और आपका इस्तीफा माना नहीं जाएगा। लेकिन हुआ क्या कि विपक्ष का मुंह बंद करने के लिए इस्तीफा उन्होंने दे दिया एक समझौते के तहत, और नरसिंहा राव ने उस इस्तीफे को सदन में रख दिया कि उन्होंने इस्तीफा दे दिया है। और वो दोबारा जब उनको नहीं लिए तो उनका गाली गलौज होने लगा। और कल्पनाथ राय, हाँ, उनके रात साथ धोखा हुआ, लेकिन कल्पनाथ राय ऐसे आदमी नहीं थे, वो माँ बहन कर देते थे।
मतलब उनके साथ धोखा हुआ कल्पनाथ राय।
तो एक रोज पीएम का पीएम का उन्होंने माँ बहन कर दिया। तो जब पीएम का उन्होंने माँ बहन कर दिया तो ये हुआ कि इसका कोई केस खोजो।
जी।
तो उसमें कल्पनाथ राय का भी नाम आया था।
क्योंकि कहीं कल्पनाथ राय के पीए ने बॉम्बे में गेस्ट हाउस बुक करा दिया था तो उनकी भी जांच हुई थी, लेकिन वो भी निर्दोष पाए गए थे। तो कल्पनाथ राय तो भाई बड़े लोग कैसे फंसते, हम छोटे लोग थे। तो उस समय इन्हीं आनंद सिंह जी जो आज हैं, पूरी कहानी है लंबी हो जाएगी, लेकिन इन्हीं सारे के सोचे कि हमको चुनाव में फ़ायदा मिल जाएगा, तो हम, हमारा पीए और कल्पनाथ राय और कल्पनाथ राय का पीए, चार लोग अतिरिक्त, मतलब दोबारा आदेश हुआ जांच का, और जांच होकर के एक चार्जशीट फाइल की गई।
जी।
चार्जशीट फाइल करके हमारा नाम उसमें डाला गया और छः महीने मैं जेल में रहा। लेकिन उसमें भी एक मेरा फ़ायदा हुआ, मेरी पत्नी सांसद बन गई।
जी। केतकी सिंह जी।
हाँ बन गई। तो हमको लगता है तिहाड़ की यात्रा सिर्फ इसलिए हुई थी कि मेरी पत्नी की किस्मत में सांसद बनना लिखा था, नहीं कोई तुक नहीं था।
उनका भाग्य जोर मार रहा
हाँ, उनका भाग जोर मार दिया था डेढ़ साल के लिए, तो सांसद बन गई। तो और उसमें भी आप देखिए कि तेरह या चौदह आदमी थे देश में, केवल मैं छूटा था, मैं अकेले छूटा था, उसमें मैं छूटा। कल्पनाथ राय को आजीवन कारावास की सजा हो गई थी।
एक परसेप्शन ये बना दिया गया था या बन गया था उस घटना के बाद कि कल्पनाथ राय जो है वो शुगर लॉबी को रिप्रेजेंट करते
नहीं, कल्पनाथ राय, यही तो देखिए आप पढ़िएगा, सब डॉक्यूमेंट्री प्रूफ है। कल्पनाथ राय का इस्तीफा ये लिया गया ये कह करके कि अगर पूरा भेद खुल जाएगा तो पीएम को इस्तीफा देना पड़ेगा, सरकार गिर जाएगी। ये परसेप्शन बनाया गया। कल्पनाथ राय का उसमें कोई लेना देना नहीं था। अब बनाया नहीं गया, कल्पनाथ राय को सजा तक करा दी गई, सजा हो गई उनको, और उसी में मर गए समझिए एक तरीके से।
अच्छा, उसी वक्त आपके पास वाजपेयी जी का फोन आता है जब आप तिहाड़ में होते हैं और वो आपको वीर सावरकर की याद दिलाते हैं कि
हाँ वो जी जी, उसी समय क्या था, जिद क्या थी कि थोड़ा मैंने कहा था मैं चुनाव लड़ूंगा,
जी।
और उस समय अशोक सिंघल जी और परमहंस जी, उन्होंने कहा था कि अगर बीजेपी नहीं लड़ाएगी तो हम लड़ाएंगे, बृजभूषण को हम लड़ाएंगे। तो हम कहते थे हम लड़ेंगे। और दूसरा एक ये था, भाई सही हो गलत हो, लेकिन प्रकरण ये था कि दाऊद के लोगों को हम लोगों ने मदद किया।
जी।
मीडिया में तो यही बोला जाता था, चार्जशीट भी यही था कि वो लोग बात दाऊद के थे और इन लोगों ने मदद किया, तो माहौल तो बीजेपी के लिए दिक्कत थी, और हम कहते थे हम लड़ेंगे। तो चंद्रशेखर जी के हाथ अटल जी ने एक पत्र लिखा, चंद्रशेखर जी को भेजा मिलने के लिए, और बीरेंद्र सिंह सांसद अभी जिंदा है, दो लोग आए तिहाड़ और अटल जी का एक पत्र लाए कि जाहे विद राखे राम वाहे विद रहियो, और सावरकर को पढ़िए। और फिर उन्होंने अटल जी, वो चंद्रशेखर जी ने हमको समझाया कि जिद मत करो, आप पार्टी की मजबूरी समझो, आप पत्नी को लड़ाओ, आप ना लड़ो।
और वहीं पे केतकी सिंह जी के
हाँ हाँ, फिर वो बनी।
लोकसभा सदस्य बनने की।
जी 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 जी।